Hello everyone, welcome to the student जितने भी लोग railway की तयारी या फिर SSC या किसी भी one day exam की तयारी कर रहे होगे चाहिए state level पे हो रहा होगा या फिर central level पे हो रहा होगा तो उसके लिए आप कोई भी subject अगर आप पढ़ रहे हैं तो उसमें सबसे जो important role होता है वो होता है notes का अब क्या होता कि कई लोग सोचते हैं कि मुझे कहीं से notes मिल जाए और मैं किसी और का notes पढ़के selection ले लूँ या फिर किसी selected student का मैं notes पा जाऊं और मैं उसको पढ़कर के selection ले लूँ तो ऐसा इतना असान नहीं होता है कि अगर आप किसी और का notes प्रिफर करते हैं तो उतना फायदे मन नहीं होता है जब आप अपना खुद का notes बनाते हैं लेकिन notes तो एक दिन में बन के तयार होने ही जाता है तो इसके लिए आपको daily where daily कुछ ने कुछ लिखते रहना है और अच्छी writing में लिखना है एक range way में लिखना पड़ता है तब जा करके आपका notes बनता है और एक अच्छा notes वही मना जाता है जिसमें सारे type के questions available हो अगर कोई topic अगर आप उसमें पढ़ रहे हो तो उसका theory भी अच्छे से उसमें लिखा हो तो उसी से related मैं यहाँ पे अपने notes का आपको एक screenshot share कर रहा हूँ और मैंने कैसे notes बनाया हुआ था यह लंबी परकिरिया है और एक बार में notes तुरंत एक ही दून में दो दिन में या दस दिन में नहीं बन जाता है इसके लिए अगर कोई बड़ा subject आप उठा रहे हैं और पूरा complete करना चाहते हैं complete notes बनाना चाहते हैं तो उसके लिए आपको step by step पढ़ना पढ़ता है चाहे आप online पढ़ रहे हूँ चाहे offline coaching से पढ़ रहे हूँ आपको कोई भी class miss नहीं करनी होती है और यह video बहुत ही important है उनके लिए जो लोग अच्छे से पढ़ रहे हैं और notes बनाना चाहते हैं आज यह video अगर आप complete देख लेंगे तो mathematics का notes कैसे बनता है एक बहुत अच्छा notes मैंने यहाँ पर बनाया हुआ है और आप इसमें समझ जाएंगे कि कैसे हमें notes बनाना चाहिए और मेरा notes कैसे छोटा से छोटा बनेगा उसके बारे में भी मैं इसमें बताऊंगा और आप देखेंगे मेरा notes कितना अच्छा है एक ही language में मैंने यहाँ पर लिका हुआ हिंदी में यह पूरा बना हुआ notes है mathematics का इसी तरह से same जो लोग English में बनाना चाहते हैं वो लोग English prefer कर सकते हैं इसमें मैंने हर एक टाइप के question को इसमें include किया हुआ है और मैं बताऊंगा कि कैसे future में अलग से अगर माल लिए कोई और type बाद में आपको देखने को मिलता है तो उसके लिए कि क्या करना चाहिए हमें अपने जो chapter का notes बनाए हैं उसमें क्या हमें करना चाहिए जिससे बाद में हम questions को उसमें add कर लें तो यह सारी सीजें मैं इसमें discuss करूँगा आप लोग वीडियो को last तक जरूर देखिएगा और जो लोग channel पे नए हैं please channel पे आप लोग बने रहे हैं जितने भी लोग railway का preparation कर रहे हैं अगर उनको mathematics का previous year question का collection चाहिए तो किरन publication का new edition 2023 का आपको market में मिल जाएगा 10,000 प्लस इसमें question है उसी तरह से reasoning का भी previous year question का collection है 8700 question यहाँ पे आपको market में मिल जाएगा और जितने भी लोग CBT1 की preparation कर रहे हैं उसमें देखिए सामानने ग्यान का आपका जो portion है general awareness का आरपी आप की अगर आप preparation कर रहे हैं तो उसमें भी सामानने ग्यान का question आपको देखने को मिल जाएगा तो उसकी अगर आपको बुक चाहिए थे कि इरन परपेशन का बुक आपको market में मिल जाएगा और यह आप चाहें तो online भी खरी सकते हैं और यह Hindi और English दोनों में available हैं तो चलिए देखते हैं यह मेरा mathematics का notes है percentage chapter मैंने यहाँ पर शुरू किया हुआ है और इस chapter का मैं notes आपको दिखा रहा हूँ किसी भी जगह से आप पढ़ सकते हैं online माध्यम से offline से जहां से भी आप पढ़ रहे हैं कोई और chapter भी आप चाहें तो शुरू कर सकते हैं यह देखें जो मेरा notes है 5 June 2017 को मैंने यह topic यह chapter लिखना शुरू किया है तो अब इस साल मतलब है 2024 मैं यह वीडियो बना रहा हूँ तो यह लगबख 7 साल तो होई गया है 5 June किस लिए मनाया जाता है तो Environment Day के नाम से मनाया जाता है यह भी मैंने यहाँ पर लिख दिया हुआ है अब देखी क्या है कि जब भी आप कोई chapter का notes बनाना शुरू कर रहा है तो मैंने शुरू में देखें इतना space पहले छोड़ा हुआ है इससे ज्यादा या फिर इतना space आप छोड़ लिएगा यहाँ पर मैंने इसलिए छोड़ा हुआ था कि किस तरह के type के question मुझे percentage में देखने को मिलेगा वो मैं यहाँ पर एक एक लिखता रहूँगा यह काम आपको भी करना चाहिए कि जब भी आप chapter सुरू कर रहे हैं उसकी सुरुवात में ही आपको 10-12 line यहाँ पर छोड़ दीजे जिसमें आप जितने भी type के question अगर आप chapter में करेंगे उसको आप एक एक करके यहाँ पर लिख दिएंगे जैसे मैंने पहला यहाँ पर type लि इतने नमबर पाया इतने नमबर से फेल है 10% और नमबर पाता तो पास हो जाता इसके अधार पर जो question है वो मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है election based जो question आते हैं when diagram के based जो question आते हैं income tax के अधार पे commission based जो question है mixture based जो question है percentage में और भी type के question बन सकते हैं जो अगर अलग type का question बनता त मैं हो सकता था यहाँ पे भी इसको note करता तो यह काम सबसे पहले आपको करना चाहिए जिससे आपको overview एक chapter का मिल जा कि कितने type यह question इस chapter में हैं अब आते हैं सबसे पहला की based on numbers सबसे पहला जो type मैंने लिखा हुआ था तो पहला type यहाँ पे cover किया गया है देखे जो भी type मैं जैसे एक type कवर करते जाएं उसके बाद से को यहाँ पर लिखल गया है अपने पहला type मैंने चाहीं है है QT यहाँ पर My version लिखा हुआ है बैसके मैंने QT लिखा हुआ है जब सुरुवात तो मैं यहाँ पर कर रहा था लग構 जब आगЕ आप देखेंगे तो हर इक टाइप में 2 या 3 QT आपको देखने को मिलेगा अभी आपको दिखा जेता हूँ just यहाँ पर number based के question पर एक same pattern पर नहीं है यह question थोड़ा सा जब pattern change हुआ है तो मैंने यहाँ पर type लिख दिया है चाहे तो आप type 1, type 2 इस तरह से लिख सकते हैं क्योंकि एक तरह के question में भी कई-कई तरह के थोड़ा सा type बदल के question आता है तो उसको भी आप अलग करके note कर सकते हैं उसके बास से यहाँ पर देखिए आपको यहाँ पर तीसरा का solution लिखा हुआ है चोथे का solution लिखा हुआ है कई लोग है कि जो अपने मतलब जो आप notes आपके पास है या फिर जो books है आपके पास उसमें जो solution दिया रहता है वो थोड़ा सा lengthy होता है कई लोग online माद्यम से है तो वहाँ पर आपको shortcut माद्यम से पढ़ा जाता है तो shortcut भी आप यूज करिए लेकिन कोशिज करिए कि अगर आपके पास जो basic concept है जो base जो रहता है उसको एक बार जरूर solve करिए क्योंकि अगर आप basic strong है जो भी आप trick यूज करते हैं question को solve करने में trick अगर आपने notes में भी लिखा हुआ है तो trick अगर exam में आप देखेंगे थोड़ा सा भी change हो जाता है अगर question का type तो बदल जाता है मतलब आप वो trick उसमें नहीं लगेगा और वो question आपका गलत हो जाता है तो इसलिए मैं कहता हूँ बहले ही जो basic वाला concept लेंदी होता है तो लेंदी को एक बार समझ क जरूर रखा करिए कई बार मेरे साथ ऐसा होता था कि जब मैं trick भूल जाता था तो लेंदी से ही solve करता था अगर आपके पास समय है तो लेंदी से भी आपको question solve हो जाएंगे और जो समय आपने बचाया हुआ है उसका आप महां पर utilize कर पाएंगे तो तीसरा और चौथा यहा किया है आपको मैं दिखा देता हूँ पांचवा यहां पर मैंने solve किया हुआ है और six number का seven number का यहां पर मैंने question solve किया हुआ अब सेवंथ नमबर में देखें दो तरह किसको solve कर सकते थे देखिए पहला type इस तरह से solve किया गया है अथवा करके मैंने लिखा हुआ कि या चाहें तो तीन question से तो मैं समझ जाऊँगा कि pattern कैसा है, question को इसे solve करना है, और आठमा question मेरा practice के तोर पर रहेगा और मैंने इसका answer भी यहाँ पर लिखा हुआ है, तो answer आपके पास इसमें लिखा हुआ मिल जाएगा, जब आप solve कर रहे हैं, शुरू में आप question को पढ़ रहे हैं, जब आप future में कभी भी note से आप पढ़ते हैं, तो आपके सामने वो answer ज़रूर है कि हाँ मैंने जो solve किया है, यहाँ पर देखिए next type हो जाता है, income, expenditure, saving बेस्ट पर जो question है, यहाँ पर देखिए 9, 10, 11 और 12, यहाँ पर 4 question मैंने यहाँ पर लिखा हुआ है, अब मैं यहाँ पर solution की number का solution मैंने किया है, देखिए, एक type के इस तरह से solve किया है मैंने, अथवा करके दूसरे तरीके से भी solve किया है, जितने भी तरीके अगर मुझे एक से दो type तरह के अगर मुझे solution आते हैं, तो मैं इसको solve कर लिया हूँ, अब देखिए होता क्या कि कभी कभी question कोई भी है, अग अच्छा हो, दूसरा जो method है, वो किसी complicated percentage value के लिए अच्छा हो, तो इसलिए दोनो टाइप के जो solution है, उसको मैंने यहाँ पर लिख करके रखा और यह काम आपको करना चाहिए, लेकिन कभी कभी क्या होता है, जब आप online mathem से पढ़ते हैं, और कोई teacher किसी और तरीके से solve करत हैं, तो जब आप notes बना रहे हैं, तो आपको करिए कि दोनों तरह के solution आप एक साथ लिख लें, जो आपको बहतर लगा है, वो आप उससे exam में solve करिए, देखिए, दसा question भी दसमा नमबर का इसको solve किया, ग्यारवे नमबर का question उसको मैंने solve नहीं किया है, तो ग्यारवे answer मैंने यहां पर लिखा हुआ है, तो यही काम आपको करना है, जब आप notes बना रहे हैं, देखिए, कितना अच्छा सा मैंने notes बना है, एक चीज और ध्यान देना है आपको, कि देखिए, मैंने एक ही page में दो line बना दी है, यहां पर दो line बना दिया है, ऐसा इसलिए मैंने कि कि जब भी मैं अगर एक ही पूरे page में मैं question पूरे लिखता हूँ, मैंने मतलब 13 number का question यहां से लिखना शुरू किया, एक पूरी line लिखी, फिर दूसरा line लिखा और तीसरे line के यहां तक यह question समाप्त हो गया, जो इसका language है, फिर जब मैं इसको solve करने चलता हूँ, तो बचल यहां भी solve हुआ है, और एक question यहां भी solve हुआ है, देखिए, यहां पर मैंने question नीचे लिखा हूँए, लेकिनि अगर यह solution यहां पर आता, तो इतने area में question solve हो जाता है, और इतने area में question और solve हो जाता है, तो इससे आपको फायदा होगा, कि जो भी आप chapter पढ़ने जा रहे है उसका notes बना रहे हैं, तो percentage में मुझे अगर notes बनाने में, अगर 15 page लग रहे हैं, तो आपको हो सकता है कि 25 से 30 page आपको लगए solve करने में, या फिर notes बनाने में, तो जब notes जितना बलकी बनेगा, तो जब आप उससे पढ़ने जाएंगे तो लगए है कि यह chapter बहुत lengthy है, या फ कि हर एक chapter को पढ़ना, फिर notes बनाना, exam देना, या फिर बीच में test series पे चले जाना बीच में ये चीज़ें छूड़ जाती थी, और कभी कभी जो future में जो भी exam होते थी, तो हर एक chapter के last में, आपको क्या करना है, जैसे ये chapter पूरा मैं last तक जाता हूँ, तो दिखी, यहाँ प करता था, कभी कभी क्या होता था, जब आप test series दे रहे हैं, तो test series में आपको बहुत अच्छा question एक अलग तरह का percentage का देखने को मिल जाता है, कभी कभी exam में भी आ जाते हैं, तो लगा कि ये मेरे notes में नहीं है, तो उसको आप अपने percentage के last में उसे important करकर के लिख सकते हैं, ज और इसी तरह से ये कलंबी परकरिया केता है, तो आपका notes बहुत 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 बन जाता है, जो लोग English में पढ़ रहे हैं, वो English में अपना notes बनाईए, दोनो language में लिखने की जरूट नहीं है, चीजों को आप छोटा से छोटा लिखिए, और बहुत ज़्यादा description पर जाने की जरूट नहीं है, और अगर आपके सामने कोई solution, किसी भी question का solution, lengthy method से और short trick दोनों आपके सामने available है, तो सिर्फ एक ही method से मत आप अपने notes में लिखिए, कम सकम एक बार उस type के question का lengthy solution भी लिख करके रखिए, और अथवा करके उसका short trick भी रखिए, क्योंकि जब provision के तवर पर आते हैं, तो आपको पता होना चाहिए, कि इसका lengthy solution क्या है, जो basic concept है, कहां से short trick आया है, वो भी आपको पता होना चाहिए, तो इसी तरह से आप चाहिए, तो mathematics का notes बना सकते हैं, लेकिन ये मैंने आपको दिखाया है, कि मेरा notes किस तरह से था, और ये 7 साल पुर subscribe जरू करा करिए, क्योंकि इतना मेहनत से मैं बना रहा हूँ अपने duty के time में भी, अपना समय निकाल करके आपके लिए जो जरूरी हो सकता है, exam के लिए जो मदद हो सकता है, मैं उस तरह की video सोचता हूँ, ज्यादा तर बने, तो आप लोग का support अगर बना रहेगा, इसी तर